नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं रीट एग्ज़ाम 2021 के लिए क्लास एट्थ की NCERT की जो नई वाली बुक है एसएसटी की, जो चार बुकें हैं, उन सभी बुकों के ऑल क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चंस बन रहे हैं, लगभग 300 क्वेश्चनों की चर्चा मैं करने वाला हूं। आठवीं क्लास की पाठ्य पुस्तक कर रहे हैं दोस्तों, NCERT की नई वाली सिक्स और सेवन्थ की पुस्तकों के हमने क्वेश्चन कर लिए हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं देखें तो देख लेना। दोस्तों, वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। ये 300 प्रश्न आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आठवीं क्लास के बहुत ही शानदार क्वेश्चन लेके आए हो दोस्तों NCERT के। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन 300 है, इसलिए कम समय लगे, इसलिए मैं चार ऑप्शन ना बोल के केवल आंसर बोलूँगा। पहला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। तो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल जो था दोस्तों वह वारन वारेन हेस्टिंग्स था। बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा पहले का। दूसरा प्रश्न है, भारत का अंतिम वाइसराय कौन था? भारत का अंतिम वाइसराय दोस्तों लॉर्ड माउंटबेटन था। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर तीन है, रॉबर्ट क्लाइव ने हिंदुस्तान के नक्शे तैयार करने का काम सौंपा था। तो हिंदुस्तान के नक्शे तैयार करने का काम जो है दोस्तों जेम्स रेनेल को सौंपा गया था रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा। से ऑप्शन आपका तीसरे में करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर चार की ओर बढ़ते हैं। भारतीय इतिहास के प्रमुख स्रोत हैं। तो यहाँ पर चौथे का राइट आंसर उपयुक्त सभी रहेगा। सरकारी दस्तावेज, अखबारों की रिपोर्टें और यात्रियों के संस्मरण, ये सारे यानी उपयुक्त सभी आंसर सही है चौथे का। प्रश्न नंबर पाँच है, ब्रिटिश सत्ता का प्रतीक है। ब्रिटिश सत्ता का प्रतीक कौन सा है? ब्रिटिश सत्ता का प्रतीक है ब्रिटेनिया। से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, जेम्स मिल कहाँ का निवासी था? Ireland, Scotland, Finland, Netherland. तो जेम्स मिल जो है दोस्तों वह स्कॉटलैंड का निवासी था। बे ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर सात है, खुश नवीसी का आशय क्या है? खुश नवीसी का मतलब आपसे पूछा गया है। प्रश्न नंबर सात का सही आंसर पहला ऑप्शन रहेगा, बहुत सुंदर ढंग से चीजें लिखना खुश नवीसी कहलाता है। प्रश्न नंबर आठ की ओर आते हैं। भारत में छपाई तकनीक फैलने लगी थी कब से?
तो दोस्तों भारत में छपाई की तकनीक जो है वह 19वीं सदी के मध्य तक फैलने लगी थी। से ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आठवें का। प्रश्न नंबर नौ आपके सामने है, भारत का अंतिम शक्तिशाली मुगल बादशाह कौन सा था? भारत का अंतिम शक्तिशाली मुगल बादशाह कौन था, कौन सा था? तो वह था दोस्तों औरंगजेब। आपका से ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर दस है, सर्वप्रथम भारत में आने वाली पश्चिमी ताकत तो कौन सी थी? सर्वप्रथम भारत में आने वाली पश्चिमी ताकत कौन सी थी दोस्तों? तो वह थी पुर्तगाली ताकत। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? बक्सर की लड़ाई जो है कब लड़ी गई थी? बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो यह हुआ था दोस्तों सत्रह में। कब हुआ? सत्रह में। दोस्तों सारे क्वेश्चन लगभग सही लिए हैं मैंने हंड्रेड परसेंट, लेकिन मान लीजिए किसी क्वेश्चन में आपको लगे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगला है, टीपू सुल्तान की मृत्यु कब हुई? टीपू सुल्तान की मृत्यु कब हुई? बारहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। राइट आंसर रहेगा सत्रह सौ निन्यानवे में। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर तेरह, विलय नीति का प्रतिपादक गवर्नर जनरल था। विलय नीति का प्रतिपादक गवर्नर जनरल कौन सा था दोस्तों? तो वह था Lord Dalhousie. दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, कुशासन का आरोप लगाकर अठारह सौ छप्पन में कंपनी ने किस रियासत को अपने नियंत्रण में ले लिया था? कुशासन का आरोप लगा करके, तो इसका राइट आंसर रहेगा अवध को। A option correct answer. प्रश्न नंबर पंद्रह, महाराजा रणजीत सिंह कहाँ के राजा थे? महाराजा रणजीत सिंह दोस्तों पंजाब के राजा थे। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर सोलह है, पहली इंग्लिश फैक्ट्री किस नदी के किनारे शुरू हुई थी? तो पहली इंग्लिश फैक्ट्री जो है दोस्तों हुगली नदी के किनारे शुरू हुई थी। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर सत्रह है, शेर ए मैसूर के नाम से कौन जाना जाता है? शेर ए मैसूर के नाम से दोस्तों टीपू सुल्तान जाने जाते हैं। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर अठारह है, भारतीय कानूनों ने कानून को कानूनों के संकलन का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? भारतीय कानूनों के संकलन का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? तो यह किया था दोस्तों एन बी हालहेड ने। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर उन्नीस आपकी स्क्रीन पर, मुगल बादशाह द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का दीवान तैनात किया गया कब? तो दोस्तों मुगल बादशाह द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का दीवान तैनात कब किया गया था? 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को। से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 20 है, होल्ट मैकेंजी द्वारा तैयार की गई राजस्व व्यवस्था थी।
तो दोस्तों यह व्यवस्था थी महा महालवारी बंदोबस्त व्यवस्था। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 21 है, स्थायी बंदोबस्त लागू होने के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? स्थायी बंदोबस्त जब लागू हुआ था उस समय भारत का गवर्नर जनरल पूछा गया है दोस्तों, तो यह था Charles Cornwallis. Charles Cornwallis, A option सही आंसर है। प्रश्न नंबर 22 है, नील विद्रोह का सूत्रपात कब हुआ? नील विद्रोह का सूत्रपात कब हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों 22 मार्च अठारह सौ उनसाठ को। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, चंपारण आंदोलन की शुरुआत कब हुई? दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये सारे क्वेश्चन NCERT बुक से लिए गए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चंपारण आंदोलन की जो शुरुआत है दोस्तों 1917 में हुई थी। A option correct answer. Video को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर करें। अगला क्वेश्चन है, दीवान बनने पर भी कंपनी खुद को क्या मानती थी? तो दोस्तों व्यापारी मानती थी। बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 25 है, कंपनी द्वारा स्थायी बंदोबस्त कब लागू किया गया? कंपनी द्वारा स्थायी बंदोबस्त कब लागू किया गया था? तो दोस्तों ये किया गया था सत्रह सौ तिरानवे में लागू। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 26 है, अंग्रेजों ने किसानों को बंगाल में किस फसल के उत्पादन के लिए मजबूर किया था? तो दोस्तों ये जो फसल थी वह थी पटसन की फसल। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है सत्ताईसवां, कैरेबियाई द्वीप समूह स्थित सेंट डोमिंगो में नील की खेती करने लगे थे कौन? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों नील की खेती फ्रांसीसी लोग करने लगे थे। से ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 28 की ओर आते हैं, कृत्रिम रंगों का निर्माण कब से होने लगा था? कृत्रिम रंगों का निर्माण दोस्तों 19वीं सदी के आखिर में होने लगा था। आपका से ऑप्शन करेक्ट आंसर प्रश्न नंबर 28 का। उनतीसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। उनतीसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, घुमंतु किसान मुख्यतः रहते थे। घुमंतु किसान जो है दोस्तों वह पूर्वोत्तर और मध्य भारत में रहते थे। से ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 30 है, मजदूरी करना अपमान की बात मानी जाती थी किस समुदाय में? मजदूरी करना जो है दोस्तों वह बेगा समुदाय में जो है अपमान की बात मानी जाती थी। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है तीसवें में। इकतीसवां क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में घुमंतु खेती को कहा जाता है। मध्य प्रदेश में घुमंतु खेती को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है जूम कृषि, बेवड़, रेगड़ या इनमें से कोई नहीं।
तो दोस्तों मध्य प्रदेश में घुमंतु जो खेती है उसे बेवड़ कहा जाता है। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला आपका क्वेश्चन है, संथालों ने बगावत की थी कब? संथालों ने कब बगावत की थी दोस्तों? तो यह की थी 1855 में। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, कुल्लू के गद्दी समुदाय के लोग थे। कुल्लू के गद्दी समुदाय के लोग कौन थे दोस्तों? ये थे दोस्तों गडरिये। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, बिरसा किस जनजाति से था? बिरसा किस जनजाति से था? तो दोस्तों बिरसा जो है वह मुंडा जनजाति से था। से ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, दीकू से क्या आशय है? दीकू का क्या मतलब होता है दोस्तों? दीकू का मतलब होता है बाहरी व्यक्ति। जी हाँ दोस्तों, से ऑप्शन करेक्ट आंसर प्रश्न नंबर पैंतीस का। छत्तीसवें की ओर बढ़ते हैं। कश्मीर में बकरियां पालने वाला आदिवासी समुदाय कौन सा है? कश्मीर में बकरियां पालने वाला आदिवासी समुदाय जो है दोस्तों वह बकरवाल है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर छत्तीसवें का। प्रश्न नंबर सैंतीस की ओर आते हैं। वरला विद्रोह कहाँ हुआ था? वरला विद्रोह मेरे प्यारे साथियों कहाँ पर हुआ था, ये पूछा गया आपसे प्रश्न नंबर सैंतीस में। जो वरला विद्रोह है वह महाराष्ट्र के अंदर हुआ था दोस्तों। बे ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न नंबर अड़तीस है, बिरसा राज का प्रतीक क्या था? बिरसा राज का जो है प्रतीक क्या था दोस्तों ये बताइए। बिरसा राज का प्रतीक सफेद झंडा था दोस्तों। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर उनचालीस पे आए, अवध पर सहायक संधि थोपी गई थी कब? अवध पर कब सहायक संधि थोपी गई थी दोस्तों? राइट आंसर रहेगा 1801 में। कब? 1801 में। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर चालीस, आखिरी मुगल बादशाह कौन सा था? आखिरी मुगल बादशाह कौन सा था? तो दोस्तों बहादुर शाह जफर करेक्ट आंसर से ऑप्शन रहेगा। प्रश्न नंबर इकतालीस, अठारह सौ सत्तावन में सबसे पहले विद्रोह कहाँ पर प्रारंभ हुआ था? अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है सबसे पहले कहाँ पर प्रारंभ हुआ था दोस्तों ये बताइए। ये हुआ था मेरे प्यारे साथियों मेरठ से स्टार्ट हुआ था। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर बयालीस में आ जाएं। बैरकपुर में अंग्रेज अफसरों पर हमला करने वाला क्रांतिकारी कौन था? बैरकपुर में अंग्रेज अफसरों पर हमला करने वाला क्रांतिकारी का नाम बताइए दोस्तों। ये था दोस्तों कौन? अपना मंगल पांडे। जी हाँ दोस्तों, दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, कानपुर में क्रांतिकारियों का नेता कौन था?
कानपुर में क्रांतिकारियों का नेता दोस्तों नाना साहेब थे। बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर चौवालीस, मध्य भारत के जंगलों में रहते हुए अंग्रेजों के साथ छापामार युद्ध किसने किया था? मध्य भारत के जंगलों में रहते हुए अंग्रेजों के साथ छापामार युद्ध किसने किया दोस्तों? ये किया था दोस्तों तात्या टोपे ने। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर पैंतालीस है, बिहार में विद्रोही सिपाहियों का साथ किसने दिया? बिहार में विद्रोही सिपाहियों का साथ किसने दिया? तो दोस्तों ये दिया था किसने? कुंवर सिंह ने। जी हाँ दोस्तों, सी ऑप्शन या से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर छियालीस की ओर बढ़ते हैं। बहादुर शाह की पत्नी का क्या नाम था? बताइए दोस्तों। बहादुर शाह की जो पत्नी का नाम था दोस्तों वह था बेगम जिन्नत महल। क्या था दोस्तों बहादुर शाह की पत्नी का नाम? बेगम जिन्नत महल। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है छियालीसवें में। प्रश्न नंबर सैंतालीस की ओर बढ़ते हैं। बहादुर शाह जफर की मृत्यु कहाँ हुई थी दोस्तों? सैंतालीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। बहादुर शाह जफर की जो मृत्यु है दोस्तों वह कहाँ हुई थी? रंगून में हुई थी। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के मांडला क्षेत्र में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? मध्य प्रदेश के मांडला क्षेत्र में जो है विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था दोस्तों? ये क्या था? रानी अवंतीबाई लोधी ने। जी हाँ दोस्तों, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन उनपचास नंबर पे आते हैं। यूरोपीय व्यापारी बारीकी बुनाई वाले सभी कपड़ों को क्या कहते थे? तो दोस्तों वह कहते थे मसलिन। से ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर पचास, ईस्ट इंडिया कंपनी को 1730 की ऑर्डर बही में सूती तथा रेशमी कपड़ों की कितनी किस्मों का जिक्र किया गया है? कितनी किस्मों का जिक्र हुआ है रेशमी कपड़ों और सूती कपड़ों का? तो दोस्तों ये हुआ है आपके अंठानवे प्रकार के। तो दे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किया था। स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? तो यह किया था दोस्तों जॉन के ने। किसने किया? जॉन के ने। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, भारत में पहली सूती कपड़ा मिल स्थापित है। कब हुई थी दोस्तों? भारत में पहली सूती कपड़ा मिल कब स्थापित की गई थी? तो यह स्थापित हुई थी दोस्तों अठारह सौ चौपन में। कब हुई थी? अठारह सौ चौपन में। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन दोस्तों, टीपू सुल्तान की तलवार बनी हुई थी। किसकी बनी हुई थी टीपू सुल्तान की तलवार? तो दोस्तों यह बनी हुई थी वुड्स स्टील की बनी हुई थी टीपू सुल्तान की तलवार। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, टिस्को से स्टील का उत्पादन होने लगा था कब से?
टिस्को से स्टील का उत्पादन जो है दोस्तों वह 1912 से होने लगा था। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर पचपन की ओर बढ़ते हैं। कौन से कपड़े को केलिको कहा जाने लगा था दोस्तों? कौन से कपड़े को केलिको कहा जाने लगा? तो दोस्तों वह था सूती कपड़ा। से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर छप्पन देखिए, वाष्प इंजन का आविष्कार किसने किया? वाष्प इंजन का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? ये किया था रिचर्ड आर्कराइटर ने। बिल्कुल ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वुड्स सील की विशेषताओं का चार साल तक अध्ययन करने वाला वैज्ञानिक कौन सा था? भारतीय वुड्स सील की विशेषताओं का चार साल तक अध्ययन करने वाला वैज्ञानिक का नाम बताना है दोस्तों, वह कौन सा वैज्ञानिक था? माइकल फेराडे। जी हाँ दोस्तों, दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, टिस्को की स्थापना कौन सी नदी के किनारे की गई? टिस्को की स्थापना किस नदी के किनारे की गई है दोस्तों? तो वह नदी है सुवर्ण रेखा नदी। कौन से दोस्तों? सुवर्ण रेखा नदी। बे ऑप्शन सही आंसर है। प्रश्न नंबर 59 है, निम्न में से प्राच्यवादी नहीं है। कौन सा इनमें से प्राच्यवादी नहीं है दोस्तों? चार विकल्प आपके सामने प्रदर्शित है। प्रश्न नंबर 59 का राइट आंसर जेम्स मिल जो है वो प्राच्यवादी नहीं है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। साठवां प्रश्न है, बनारस हिंदू कॉलेज की स्थापना कब की गई थी? बनारस हिंदू कॉलेज की स्थापना कब की गई थी दोस्तों? तो दोस्तों बनारस हिंदू कॉलेज जो है इसकी स्थापना सत्रह सौ इक्यानवे में की गई थी। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है दोस्तों साठ नंबर का। इकसठवां क्वेश्चन आपके सामने है, मेकाले के मिनट्स के आधार पर अंग्रेजों का शिक्षा अधिनियम पारित किया गया। कब पारित हुआ था? मेकाले के मिनट्स के आधार पर दोस्तों अंग्रेजों का शिक्षा अधिनियम कब पारित किया गया था? तो ये किया गया था 1835 में। से ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर बासठ पे आते हैं, शांति निकेतन के संस्थापक कौन थे? शांति निकेतन के संस्थापक का नाम आपसे पूछा गया है दोस्तों, ये नाम है रविंद्रनाथ टैगोर। जी हाँ दोस्तों, शांति निकेतन के संस्थापक रविंद्रनाथ टैगोर, से ऑप्शन सही है। प्रश्न नंबर तिरसठ, देसी शिक्षा की विशेषता थी। देसी शिक्षा की विशेषता कौन सी थी दोस्तों? उपयुक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर, पहला दूसरा तीसरा सही है, यानी उपरोक्त सभी दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर चौसठ है, महात्मा गांधी के अनुसार शिक्षा किस भाषा में दी जानी चाहिए? बताएँ दोस्तों।
महात्मा गांधी के अनुसार दोस्तों शिक्षा जो है वह भारतीय भाषा में दी जानी चाहिए। से ऑप्शन करेक्ट करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर पैंसठ क्या कह रहा है? शांति निकेतन की स्थापना कब हुई? सन पूछे गए दोस्तों, शांति निकेतन की स्थापना कब हुई थी? तो मेरे प्यारे साथियों ये हुई थी सन 1901 में। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा पैंसठ का। प्रश्न नंबर छियासठ है, सत्रह सौ इक्यासी में अरबी फारसी इस्लामिक कानून के अध्ययन को बढ़ावा देने के लिए मदरसा कहाँ खोला गया था? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों यह मदरसा कलकत्ता में खोला गया था। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर प्रश्न नंबर 66 का। 67 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों। अंग्रेजी शिक्षा ने भारतीयों को अपनी ही भूमि पर अजनबी बना दिया, यह किसका मानना था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। यह किसका मानना था दोस्तों? यह मानना था महात्मा गांधी का। जी हाँ, दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, William James William Jones East India Company द्वारा स्थापित सुप्रीम कोर्ट में किस पद पर थे दोस्तों? कौन? William Jones. तो दोस्तों ये थे आपके जूनियर जज के पद पर। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा अड़सठ का। प्रश्न नंबर सेवन सिक्सटी नाइन में चलते हैं। ब्रह्म समाज की स्थापना की थी दोस्तों। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? दयानंद सरस्वती ने, ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने, राजा राममोहन राय ने या पंडिता रमाबाई ने। ये चार विकल्प हैं। राइट आंसर रहेगा राजा राममोहन राय, से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है दोस्तों, सती प्रथा पर पाबंदी लगाई गई थी कब? सती प्रथा पर कब पाबंदी लगाई गई दोस्तों? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मेरे प्यारे साथियों ये लगाई गई थी अठारह सौ उनतीस में। ए ऑप्शन सही आंसर रहेगा सत्तर में। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, स्त्री पुरुष तुलना नामक किताब की लेखिका कौन थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। स्त्री पुरुष तुलना नामक किताब की लेखिका का नाम बताना है दोस्तों। तो ये थी दोस्तों ताराबाई शिंदे। जी हाँ दोस्तों, कौन सा option? B option correct answer रहेगा ताराबाई शिंदे का। अगला है, सतनामी आंदोलन कब शुरू किया गया? सतनामी आंदोलन कब शुरू किया गया था दोस्तों? किसके द्वारा शुरू किया गया था? सॉरी, सतनामी आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया? तो दोस्तों ये किया गया था घासीदास ने शुरू किया था सतनामी आंदोलन। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सत्य शोधक समाज के संस्थापक कौन थे? सत्य शोधक समाज के संस्थापक दोस्तों ज्योतिराव फुले। यहाँ पर से ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर 74, गुलामगिरी पुस्तक के रचयिता कौन थे दोस्तों? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे। गुलामगिरी पुस्तक के रचयिता कौन है दोस्तों? ज्योतिराव फुले हैं। ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न नंबर पिचहत्तर क्या कह रहा है? मंदिर प्रवेश आंदोलन किसने शुरू किया था दोस्तों?
मंदिर प्रवेश आंदोलन किसने शुरू किया था मेरे प्यारे साथियों? यह किया गया था बी आर अंबेडकर द्वारा। बी बे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर छिहत्तर क्या कह रहा है? परमहंस मंडली का गठन किया गया था। परमहंस मंडली का गठन कहाँ किया गया था? मद्रास में, लखनऊ में, बम्बई में और कलकत्ता में। से ऑप्शन है बम्बई और दे ऑप्शन है कलकत्ता। बताइए अब चारों ऑप्शन आपके सामने एक जगह लिख दिए हैं। परमहंस मंडली का गठन जो है वह बम्बई में किया गया था। से ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। प्रश्न नंबर सेवेंटी सेवन की ओर आ जाइए। पंडिता रमाबाई ने विधवा गृह की स्थापना कहाँ की थी? काफी अच्छा क्वेश्चन है। पंडिता रमाबाई ने जो है दोस्तों वह विधवा गृह की स्थापना पूना में की थी। दे ऑप्शन सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, प्रार्थना समाज की स्थापना कब की गई? प्रार्थना समाज की स्थापना कब की गई थी दोस्तों? तो ये की गई थी प्यारे साथियों अठारह सौ सड़सठ में। कब की गई थी? अठारह सौ सड़सठ। विकल्प नंबर पहला बिल्कुल सही है। 79 की ओर बढ़ते हैं। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब पारित किया गया था? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब पारित किया गया था दोस्तों? यह किया गया था अठारह सौ अठहत्तर में। याद रखना है vernacular act press, B option correct answer. देखिए यहाँ पर 80 नंबर नहीं छपा है, कोई बात नहीं, हम 81 पे आ जाते हैं। 81 नंबर आपके सामने है स्क्रीन पर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई दोस्तों? ये हुई अठारह सौ पिचासी में। जी हाँ दोस्तों, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, 1905 में बंगाल विभाजन करने वाला वायसराय कौन था? 1905 में मेरे प्यारे साथियों बंगाल विभाजन कर, करने वाला वायसराय का नाम बताना है। यह था दोस्तों लॉर्ड कर्जन। कौन था? लॉर्ड कर्जन। से ऑप्शन करेक्ट आंसर बयासी में। तिरासी नंबर पे आते हैं, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, नारा किसने दिया है? बताइए दोस्तों क्या रहेगा राइट आंसर? स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये तिलक ने कहा है दोस्तों। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है, बाल गंगाधर तिलक। चौरासी नंबर है, चौरी चौरा घटना हुई थी कब? 84 चौरी चौरा घटना कब हुई थी दोस्तों? तो ये घटना हुई थी दोस्तों फरवरी 1922 में। कब हुई थी चौरी चौरा कांड? फरवरी 1922। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 85 आपके सामने, 1930 में शुरू हुए आंदोलन का नाम क्या था? 1930 में शुरू हुए आंदोलन का नाम क्या है दोस्तों, ये बताना है आपको पिचासी नंबर में। सही आंसर रहेगा सविनय अवज्ञा आंदोलन, से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 86 आपके सामने आ चुका है, बंगाल विभाजन के विरोध में किया गया आंदोलन किस नाम से जाना जाता है?
बंगाल विभाजन के विरोध में जो आंदोलन किया गया था वह आंदोलन किस नाम से जाना जाता है दोस्तों, ये बताना आपको। तो वह जाना जाता है दोस्तों स्वदेशी आंदोलन। कौन सा आंदोलन? स्वदेशी, दे ऑप्शन सही है। अगला है, खिलाफत आंदोलन का एक नेता था। खिलाफत आंदोलन का नेता था ये पूछा गया है। खिलाफत आंदोलन का नेता इन चारों में से कौन सा था दोस्तों, ये बताना है। तो ये था दोस्तों मोहम्मद अली और शौकत अली। कौन? मोहम्मद अली और शौकत अली। 87 का बी ऑप्शन करेक्ट है। 88 क्या कह रहा है, जलियांवाला हत्याकांड के विरोध में किसने अपनी नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी दोस्तों? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसने अपनी नाइटहुड की जो है वह उपाधि लौटा दी थी दोस्तों? ये लौटाई थी रविंद्रनाथ टैगोर ने। किसने लौटाई? Rabindranath Tagore. A option correct answer है। अगला क्वेश्चन 89 आपके स्क्रीन पे, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की आबादी कितनी थी दोस्तों? उन्नीस सौ सैंतालीस में आबादी पूछी गई है मेरे प्यारे साथियों, तो ये थी 34.5 करोड़। कितनी थी? 34.5 करोड़ से ऑप्शन सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारत के मूल संविधान में मताधिकार प्राप्त था किसको? भारत के मूल संविधान में किसको मताधिकार प्राप्त था दोस्तों? मूल संविधान की बात पूछी है तो दोस्तों 21 वर्ष से ऊपर के सभी वयस्कों को ये प्राप्त था। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा मूल संविधान में ना। अगला क्वेश्चन है, भारत का संविधान कब लागू हुआ? भारत का संविधान दोस्तों कब लागू हुआ ये आपसे पूछा गया है, जल्दी से बताएं राइट आंसर। यहाँ पर रहेगा दोस्तों 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ। से ऑप्शन बिल्कुल सही है। बानवे नंबर पे आते हैं, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष का नाम पूछा गया है तो दोस्तों ये थे आपके कौन? Doctor Bhimrao Ambedkar. दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, भिलाई स्थित इस्पात कारखानों की स्थापना कब हुई? भिलाई स्थित इस्पात कारखाने की स्थापना कब की गई थी दोस्तों? ये की गई थी उन्नीस सौ उनसाठ में। कब हुई? उन्नीस सौ उनसाठ में। से ऑप्शन सही है। अगला है, गांधीवादी नेता पोटी श्री रामुलु की मृत्यु कब हुई? बताएं दोस्तों। चौरानवे का राइट आंसर, चौरानवे का राइट आंसर ए ऑप्शन रहेगा पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बावन को। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर पंचानवे, वन और कृषि विषय कौन सी सूची में रखे गए थे? वन और कृषि विषय कौन सी सूची में रखे गए थे दोस्तों? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ये रखे गए थे समवर्ती सूची में। से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य की स्थापना हुई? भाषाई राज्य के आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य की स्थापना हुई थी दोस्तों? भाषाई राज्य की स्थापना के आधार पर स्थापना हुई थी? आंध्र प्रदेश की। किसकी? आंध्र प्रदेश की। ए ऑप्शन सही आंसर है। अगला है 97, निम्न में से कौन सा विषय केंद्रीय सूची का है? निम्न में से कौन सा विषय जो है केंद्रीय सूची का है दोस्तों? ये है कराधान। क्या है? कराधान। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, किस प्रांत को मराठी तथा गुजराती भाषा दो अलग राज्यों में बांटा गया है? पंजाब या बम्बई? दोस्तों बताएँ अंठानवे का राइट आंसर। ये दो ही विकल्प आपके सामने है। 98 का राइट आंसर आपको बताना है। 98 का राइट आंसर जो है दोस्तों वह बे ऑप्शन बम्बई रहेगा। 99 नंबर अब आपके सामने आ चुका है। बड़े बड़े समाजों में विभिन्न समुदायों में नियमों को आम सहमति के जरिए तय किया जाता है। आधुनिक देशों में यह सहमति प्राय लिखित रूप में पाई जाती है। जिस दस्तावेज में हमें ऐसे नियम मिलते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसे कहा जाता है क्या? संविधान। ये संविधान की परिभाषा ही है दोस्तों। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर सौ क्या कह रहा है कि समानता का अधिकार भारतीय संविधान में दिया गया है किसके अंतर्गत? समानता का अधिकार भारतीय संविधान में किसके अंतर्गत दिया गया है? तो दोस्तों ये दिया गया था मौलिक अधिकारों के अंतर्गत। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। कौन सा? बे। 101 नंबर आपके सामने आ चुका है दोस्तों। जब अल्पसंख्यकों पर बहुसंख्यकों की बहुमत की निरंकुशता का दबदबा एक समुदाय द्वारा दूसरे समुदाय के ऊपर होता है तो उसे क्या कहा जाता है दोस्तों? प्यारे साथियों उसे कहा जाता है अंतर सामुदायिक वर्चस्व। क्या कहते हैं? अंतर सामुदायिक वर्चस्व से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। 102 नंबर है, भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था कब? ये पूछा गया है 102 में। ये चार विकल्प यहाँ दिए गए हैं। 102 का राइट आंसर रहेगा 1946 में भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ 1946 में। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा खंड भारतीय संविधान की अंतरात्मा कहलाता है? भारतीय संविधान की अंतरात्मा किसे कहा जाता है दोस्तों? यह कहा जाता है मेरे प्यारे साथियों मौलिक अधिकारों वाले खंड को। किसे कहा जा, कहा जाता है अंतरात्मा? मौलिक अधिकारों वाले खंड को। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर 103 का। प्रश्न नंबर 104 की ओर बढ़ते हैं। 104वां प्रश्न है, किस अधिकार में यह कहा गया है कि धर्म, जाति, वंश या लिंग के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता? तो दोस्तों 104 का राइट आंसर रहेगा समानता के अधिकार में ये बात की गई है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है 105वां, भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है?
भारतीय संविधान का जनक दोस्तों किसे कहा जाता है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर यानी भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है। से ऑप्शन सही है। अगला है, भारत में कितनी स्तरीय शासन व्यवस्था है? भारत में कितनी स्तरीय शासन व्यवस्था है दोस्तों? तो ये है दोस्तों त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था। कौन सी? त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था है। अगला क्वेश्चन है, ऐसे लोगों का समूह जो कानूनों को लागू करने तथा शासन चलाने का काम देखते हैं क्या कहलाता है? ऐसे लोगों का समूह क्या कहलाता है जो कानूनों को लागू करने तथा संचालन करने का काम देखते हैं दोस्तों? ये कहलाता है कार्यपालिका। क्या कहलाता है दोस्तों? कार्यपालिका। बे ऑप्शन सही रहेगा। 108वां क्वेश्चन है, संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो दोस्तों ये थे कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे दोस्तों संविधान सभा के अध्यक्ष? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, हिटलर ने जर्मनी में अत्याचार किए, किस पर किए थे दोस्तों? हिटलर ने जर्मनी पर अत्याचार ये किए थे दोस्तों किस पर? यहूदियों पर हिटलर ने जो है जर्मनी पर अत्याचार किए थे। ये ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न नंबर 110 है, जिस देश में गैर मुसलमानों को मंदिर या गिरजा घर बनाने की छूट नहीं है वह कौन सा देश है दोस्तों? प्यारे साथियों वह देश कौन सा है? सऊदी अरब है। दे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर 111 है, निम्नलिखित में से किस देश में मुसलमानों और ईसाई अल्पसंख्यकों के साथ अमानवीय व्यवहार किया जा रहा है दोस्तों? तो प्यारे साथियों यह कौन सा देश है? इजराइल है दोस्तों। कौन सा है? इजराइल। बे ऑप्शन सही रहेगा। 112 नंबर की ओर बढ़ते हैं। 1960 के दशक में किस देश में मजदूरों की कमी हो गई थी दोस्तों? 1960 के दशक में किस देश में मजदूरों की कमी हो गई थी मेरे प्यारे साथियों? तो ये हुई थी दोस्तों किसमें? फ्रांस में। किसमें हो गई थी? फ्रांस में। बे ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न नंबर 113, कहाँ के स्कूलों में बच्चे सुबह पहले वफादारी की शपथ लेते हैं दोस्तों? सबसे पहले बच्चे स्कूल में जाते ही सुबह सुबह वफादारी की शपथ लेते हैं। कहाँ के स्कूल है दोस्तों वह? तो वह है दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका के देश के बच्चे। कौन से देश के? संयुक्त राज्य अमेरिका के। दे ऑप्शन सही रहेगा 113 का। 114 देखिए, भारतीय धर्मनिरपेक्षता का तरीका है। भारतीय निर-, धर्मनिरपेक्षता का तरीका कौन सा है दोस्तों, ये बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर रहेगा राज्य का खुद को धर्म से दूर रखना, अहस्तक्षेप की नीति अपनाना और धर्म में हस्तक्षेप करना, यानी उपरोक्त सभी। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है।
प्रश्न नंबर 115 है, भारत में राज्य द्वारा खुद को धर्म से दूर रखने का उदाहरण कौन सा है? भारत में राज्य द्वारा खुद को धर्म से दूर रखने का उदाहरण कौन सा है दोस्तों, ये बताना है। चार विकल्प आपके सामने हैं। 115 का करेक्ट आंसर रहेगा राज्य द्वारा किसी एक धर्म को समर्थन न देना। दे option A option correct answer 115 में। 116 नंबर है, वर्ष 2004 में कौन से देश में कानून बनाया गया था कि कोई भी विद्यार्थी इस्लामी बुर्का, यहूदी टोपी या बड़े बड़े ईसाई क्रॉस जैसे धार्मिक अथवा राजनीतिक चिन्ह धारण करके स्कूल नहीं आएंगे? ये किस देश में दोस्तों नियम बनाया गया था मेरे प्यारे साथियों, बताइए। तो ये था दोस्तों कौन सा? फ्रांस देश। कौन सा देश दोस्तों? फ्रांस से ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला एक सौ सत्रहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सबसे पहले कब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने मांग की कि विधायिका में निर्वाचित सदस्य होने चाहिए और उन्हें बजट पर चर्चा करने एवं प्रश्न पूछने का अधिकार भी मिलना चाहिए दोस्तों। तो चर्चा और प्रश्न पूछने का अधिकार दोस्तों कब दिया गया था? सन उन्नीस सौ पिचासी में दिया गया था। ए ऑप्शन 117 का करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 118 देखेंगे, भारत स्वतंत्र कब हुआ था दोस्तों, ये बताइए। भारत को स्वतंत्रता कब मिली थी मेरे प्यारे साथियों? तो ये मिली थी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। जी हाँ दोस्तों, ए ऑप्शन सही आंसर है। एक सौ उन्नीसवां क्वेश्चन है, किन आम चुनावों में पहली बार पूरे देश में ईवीएम का इस्तेमाल किया गया था दोस्तों? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। सबसे पहली बार देश में किस समय ईवीएम का इस्तेमाल किया गया था दोस्तों, कौन से चुनाव थे? तो ये थे दोस्तों सन 2004 के चुनाव। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट, स्टार लगा लेना, दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। एक सौ बीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, जनता द्वारा चुने गए लोकसभा के प्रतिनिधियों को क्या कहा जाता है? जनता द्वारा चुने गए लोकसभा के प्रतिनिधियों को क्या कहा जाता है दोस्तों? उन्हें सांसद कहा जाता है मेरे प्यारे साथियों। क्या कहते हैं? सांसद। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 121 देखेंगे, सरकार बनाने के लिए निर्वाचित 543 लोकसभा सदस्यों में से कि, किसी दल के पास कम से कम कितने सदस्य होने चाहिए कि वह सरकार बना सके? एक सौ इक्कीसवां क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है। एक सौ इक्कीसवें का राइट आंसर रहेगा दोस्तों दो सौ बहत्तर कम से कम सदस्य होने चाहिए, तब सरकार बन सकती है। से ऑप्शन सही है। 122 है, राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं कितने सदस्य जो है दोस्तों राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं? तो दोस्तों 12 सदस्य किए जाते हैं। Option number B correct answer रहेगा। अगला है, भारत में लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया कौन होता है दोस्तों? भारत में लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया कौन होता है दोस्तों? तो वह होता है दोस्तों प्रधानमंत्री। जी हाँ दोस्तों, 123 का बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 124 में आ जाइए, लोकतंत्र का प्रस्थान बिंदु होता है सहमति का विचार, असहमति का विचार, अनिच्छा या केवल सक्षम लोगों की भागीदारी। तो प्यारे साथियों, लोकतंत्र का प्रस्थान बिंदु होता है सहमति का विचार, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 125, राज्यसभा में कुल कितने सदस्य होते हैं? बताएं दोस्तों। प्रश्न नंबर 125 आपके सामने अवेलेबल है। राज्यसभा में कुल जो है दोस्तों 245 सदस्य होते हैं। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, भारतीय संसद के कितने सदन हैं? भारतीय संसद के कुल कितने सदन हैं दोस्तों ये बताइए। भारतीय संसद के मेरे प्यारे साथियों कितने सदन हैं? दो सदन हैं, बिल्कुल बे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर 127 की ओर आते हैं तो 127वां कह रहा है कि कानून के शासन का अर्थ क्या है? कानून के शासन का अर्थ क्या है दोस्तों? 127 का जो राइट आंसर बनेगा वह बनेगा सभी कानून देश के सभी नागरिकों के नागरिकों पर समान रूप से लागू होते हैं। कानून के शासन का मतलब ये है, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, रोलेट एक्ट भारत में कब लागू हुआ? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रोलेट एक्ट भारत में कब लागू हुआ था दोस्तों? यह लागू हुआ था 10 मार्च 1919 को। कब हुआ था दोस्तों? 10 मार्च 1919 को। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। एक सौ उनतीस की ओर आते हैं। कानून बनाने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है दोस्तों? कानून बनाने में सर्वाधिक भूमिका जो है किसकी होती है दोस्तों? ये होती है संसद की। किसकी होती है दोस्तों? संसद की। से ऑप्शन करेक्ट आंसर। एक सौ तीसवां कह रहा है कि भारत में घरेलू हिंसा महिला सुरक्षा कानून कब लागू हुआ? भारत में घरेलू हिंसा महिला सुरक्षा कानून जो है दोस्तों कब लागू हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों 2006 में लागू। कब हुआ? 2006 में। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 131 कह रहा है कि कानून निर्माण में संसद के दोनों सदनों से स्वीकृति के बाद विधेयक मंजूरी के लिए कि, किसके पास जाता है दोस्तों? जब संसद के दोनों सदनों के पास स्वीकृति मिल जाती है तो विधेयक मंजूरी के लिए किसके पास जाता है दोस्तों? यह जाता है दोस्तों किसके पास?
राजस्थान राज्यसभा के सभापति के पास। कहाँ जाता है दोस्तों? राज्यसभा के सभापति के पास। आपका 131 का, सॉरी दोस्तों, ये जाता है किसके पास? राष्ट्रपति के पास। जब दोनों सदनों से मिल गई है तो कहाँ जाएगा? राष्ट्रपति के पास जाएगा। से ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा, 131 का से ऑप्शन। एक सौ बत्तीसवां कह रहा है कि डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू को कब गिरफ्तार किया गया? डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू को जो है दोस्तों कब गिरफ्तार किया गया? तो ये किया गया था दोस्तों 10 अप्रैल 1919 को। कब किया गया था? 10 अप्रैल 1919 को। बे ऑप्शन सही है। अगला है जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था दोस्तों? ये पूछा गया है जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था दोस्तों? 133 नंबर आपके सामने अवेलेबल है। 133 का राइट आंसर रहेगा अमृतसर में हुआ था दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड। ए ऑप्शन सही है। एक सौ चौंतीसवां आपके सामने आ चुका है। अठारह को कौन सा कानून अंग्रेजी शासन के मनमानेपन की मिसाल थी दोस्तों? अठारह का कौन सा कानून था जो अंग्रेजों के शासन के मनमानी मिसाल थी दोस्तों? 134 का आंसर क्या रहेगा आपका? राजद्रोह एक्ट था दोस्तों। कौन सा? राजद्रोह एक्ट। दे ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, कानून बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है दोस्तों? तो ये क्वेश्चन दोबारा आ चुका है, संसद की भूमिका होती है, बिल्कुल दे से ऑप्शन सही है। अगला है, बेटे बिटिया और उनकी माँ तीनों को किस कानून द्वारा परिवार की संपत्ति में बराबर हिस्सा मिल सकता है दोस्तों? ऐसा कौन सा कानून है कि बेटे बिटिया और उनकी माँ को तीनों को बराबर संपत्ति में हिस्सा मिले दोस्तों? ये बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर रहेगा हिंदू उत्तराधिकार संशोधन कानून। ए ऑप्शन करेक्ट है 136 में। प्रश्न नंबर 137 देखेंगे, भारत का सर्वोच्च न्यायालय स्थापित है कहाँ पर? भारत का सर्वोच्च न्यायालय कहाँ पर है दोस्तों? तो ये है मेरे प्यारे साथियों नई दिल्ली में स्थित है। कहाँ है? नई दिल्ली। दे ऑप्शन सही है। अगला है, निम्न में से कौन सा काम न्यायपालिका का नहीं है? इनमें से कौन सा काम जो है दोस्तों न्यायपालिका का नहीं है? तो ये नहीं है दोस्तों कानूनों का निर्माण करना। ठीक है, निर्माण करना दोस्तों न्यायपालिका का कार्य नहीं है। A option correct answer. अगला है, अनुच्छेद 21 में प्रत्येक नागरिक को जीवन का मौलिक अधिकार दिया गया है। इस अधिकार में कौन सा अधिकार शामिल नहीं है? इसमें कौन सा शामिल नहीं है दोस्तों? चार विकल्प आपको दिखाए गए हैं। इनमें से जो दोस्तों हैं समानता का अधिकार जो है शामिल नहीं है। दे ऑप्शन सही आंसर है एक सौ उनचालीस का, एक सौ उनचालीस का दे ऑप्शन।
एक सौ चालीसवां कह रहा है कि भारत में प्रत्येक राज्य की सबसे ऊंची अदालत को क्या कहा जाता है? भारत में प्रत्येक राज्य की सबसे ऊंची अदालत को क्या कहा जाता है दोस्तों? ये कहा जाता है उच्च न्यायालय। क्या कहा जाता है? उच्च न्यायालय। बे ऑप्शन सही आंसर है। अगला है, दहेज हत्या का मामला संबंधित है किससे दोस्तों? दहेज हत्या का मामला किससे संबंधित है दोस्तों? ये संबंधित है मेरे प्यारे साथियों किससे? फौजदारी कानून से। किससे है दोस्तों? फौजदारी कानून से। से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। एक सौ बयालीसवां क्या कह रहा है दोस्तों देखना, निम्न में से कौन सा विवाद दीवानी कानून से संबंधित नहीं है? दोस्तों कौन सा विवाद जो है वह दीवानी कानून से संबंधित नहीं है दोस्तों? तो यह कौन सा हो जाएगा? चोरी से संबंधित विवाद जो है दीवानी कानून से संबंधित नहीं है। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर एक सौ तैंतालीस की ओर आ जाइए। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आ चुका है। एक सौ तैंतालीस का राइट आंसर रहेगा 26 जनवरी 1950 को भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी दोस्तों। से ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा एक सौ तैंतालीस का। प्रश्न नंबर एक सौ चौवालीस, जिन अदालतों से लोगों का सबसे ज़्यादा ताल्लुक होता है वह क्या कहलाती है? जिन अदालतों का, जिन अदालतों से लोगों का सबसे ज़्यादा ताल्लुक होता है वह क्या कहलाती है दोस्तों? वह अधीनस्थ न्यायालय कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अधीनस्थ न्यायालय। ए ऑप्शन सही है। प्रश्न नंबर 145 कह रहा है, ओल्गा टेलिस बनाम बम्बई नगर निगम के मुकदमे में फैसला कब किया गया था दोस्तों? बताइए दोस्तों। 145 का करेक्ट आंसर रहेगा उन्नीस सौ पिचासी में। बे ऑप्शन बिल्कुल सही है। एक सौ छियालीसवें में आ जाइए, एक नवंबर 2018 की स्थिति के अनुसार उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों के स्वीकृत पदों की संख्या कितनी है? इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना। एक सौ छियालीस का राइट आंसर रहेगा क्या? इकतीस दोस्तों। 2018, 1 नवंबर 2018 की स्थिति के अनुसार इकतीस है, तो से ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ सैंतालीसवां, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को एक वकील के जरिए अपना बचाव करने का मौलिक अधिकार दिया गया है वकील करके? तो ये कौन सा अनुच्छेद है दोस्तों? अब बताइए। चार विकल्प आपके सामने अवेलेबल है। एक सौ सैंतालीस का राइट आंसर क्या रहेगा? प्रश्न नंबर एक सौ सैंतालीस का जो राइट आंसर है वह रहेगा अनुच्छेद 22 में ये प्रावधान है दोस्तों, वकील करके बचाव कर सकता है। ए ऑप्शन करेक्ट है। 148 आपके सामने है, वह व्यक्ति जो सरकार की ओर से न्यायालय में मुकदमे की पैरवी करता है क्या कहलाता है? वह कौन सा व्यक्ति है जो दोस्तों सरकार की ओर से न्यायालय में मुकदमे की पैरवी करता है दोस्तों? वह सरकारी वकील होता है। सरकारी वकील, बे ऑप्शन करेक्ट आंसर।
वीडियो को लाइक ज़रूर करो। अगला क्वेश्चन है एक सौ उनपचासवां, किसी अपराध के बारे में मिली शिकायत की जांच की जाती है किसके द्वारा? किसी अपराध के बारे में जो शिकायत मिलती है उसकी जांच जो है दोस्तों किसके द्वारा की जाती है? यह पुलिस के द्वारा की जाती है। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला एक सौ पचासवां क्वेश्चन है दोस्तों, जब पुलिस जांच पूरी करके अदालत में आरोप पत्र दाखिल कर देती है तब किसकी भूमिका शुरू होती है दोस्तों? अदालत में आरोप पत्र दाखिल करने के बाद किसकी भूमिका शुरू हो जाती है? तो दोस्तों ये हो जाती है उपरोक्त तीनों की, यानी सरकारी वकील की, न्यायाधीश की और बचाव पक्ष के वकील की, तीनों की भूमिका चालू हो जाती है। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा 150 का।
प्रश्न नंबर एक सौ इक्यावन की ओर आते हैं। तो प्रश्न है आपका, आरोपी वाकई दोषी है या नहीं, इसका निर्धारण कौन करता है दोस्तों? आरोपी जो है वास्तव में दोषी है या नहीं है, इसका निर्धारण कौन करता है दोस्तों? तो ये करता है कौन? न्यायाधीश। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में जीवन के अधिकार का आश्वासन दिया गया है? तो दोस्तों यह कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 21 से ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। कौन सा रहेगा? से ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला है, एफ आई आर में उल्लेख किया गया किया जाता है। F I R F I R जो दायर की जाती है दोस्तों, उसमें क्या उल्लेख किया जाता है दोस्तों? उसमें उल्लेख किया जाता है वारदात की तारीख का, वारदात के समय का और वारदात के स्थान का, यानी उपरोक्त सभी यहाँ पर दे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ चौपन, किसी भी व्यक्ति की गिरफ्तारी, हिरासत और पूछताछ के बारे में बने नियमों को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इन नियमों को कहा जाता है डी के बसु निर्दा निर, दिशा निर्देश। डी के बसु दिशा निर्देश से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर एक सौ पचपन की ओर आते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा गरीबों हेतु वकील उपलब्ध उपलब्ध कराने की जिम्मेदारी राज्य के ऊपर सौंपी गई है दोस्तों? गरीबों हेतु वकील जो उपलब्ध करवाने की जिम्मेदारी है वह राज्य के ऊपर सौंपी गई है। संविधान के किस अनुच्छेद में ऐसा बताया गया है? तो यह है दोस्तों अनुच्छेद उनचालीस ए। कौन सा अनुच्छेद? उनचालीस ए, बिल्कुल बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर एक सौ छप्पन पर आ जाइए। न्यायाधीश मुकदमे का फैसला सुनाते हैं, किसके आधार पर सुनाया जाता है दोस्तों फैसला? न्यायाधीश के द्वारा मुकदमे का फैसला किसके आधार पर सुनाया जाता है? तो दोस्तों ये सुनाया जाता है अदालत अदालत में पेश किए गए साक्ष्यों के आधार आधार पर, सबूतों के आधार पर। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर एक सौ सत्तावन की ओर आते हैं अब।
सामाजिक रूप से हाशियाई समुदाय की विशेषता कौन सी है दोस्तों? सामाजिक रूप से हाशियाई समुदाय की विशेषता कौन सी है मेरे प्यारे साथियों? चौथा ऑप्शन राइट आंसर रहेगा इसका कौन सा? शक्तिहीनता और पराजय का एहसास। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा समुदाय भारत में हाशिए पर है? कौन सा समुदाय हाशिए पर है दोस्तों? यह है कौन सा? मुस्लिम समुदाय। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर एक सौ उनसाठ की तरफ बढ़ते हैं। आदिवासी समूह औरों से बिल्कुल अलग दिखाई देता है, क्यों दोस्तों? आदिवासी समूह जो है वह औरों से बिल्कुल अलग दिखाई क्यों देता है, क्या कारण है दोस्तों? उनके भीतर ऊंच नीच का फर्क बहुत कम होता है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा एक सौ उनसाठ का। एक सौ साठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? खनन और खनन परियोजनाओं के कारण विस्थापित होने वाला आदिवासियों का प्रतिशत है। खनन और खनन परियोजनाओं के कारण जो विस्थापित होने वाले आदिवासी हैं उनका प्रतिशत कितना है दोस्तों? तो ये है दोस्तों पचास प्रतिशत से ऑप्शन करेक्ट आंसर। एक सौ इकसठ कह रहा है अल्पसंख्यक की अवधारणा का संबंध किससे है दोस्तों? अल्पसंख्यक की अवधारणा का संबंध है दोस्तों यह है आपके उपयुक्त सभी राइट आंसर रहेगा। दो ऑप्शन यानी पहला भी सही, दूसरा भी सही, तीसरा भी, दो ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में मुसलमानों की संख्या कितनी है? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में मुसलमानों की जो संख्या है दोस्तों 14.2 परसेंट है। से ऑप्शन करेक्ट आंसर एक सौ बासठ का। एक सौ तिरसठ है, आदिवासियों के अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? आदिवासियों की अधिक जनसंख्या वाले राज्य का नाम बताना है दोस्तों, तो वह है दोस्तों कौन सा? छत्तीसगढ़ राज्य। कौन सा है? Chhattisgarh. A option correct answer. अगला है न्यामगिरी किस समुदाय का पवित्र पर्वत है दोस्तों? न्यामगिरी जो है वह किस समुदाय का पवित्र पर्वत माना जाता है मेरे प्यारे साथियों? तो वह माना जाता है डोंगरिया कोंड का। डोंगरिया कोंड दे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर एक सौ पैंसठ है, किस राज्य में साठ से ज़्यादा अलग अलग जनजातियां समूह रहते हैं दोस्तों? वह कौन सा राज्य है जहां पर साठ से ज़्यादा अलग अलग जनजाति समूह रहते हैं दोस्तों? वह है दोस्तों उड़ीसा। कौन सा है? उड़ीसा से ऑप्शन करेक्ट। प्रश्न नंबर एक सौ छियासठ, सच्चर समिति का गठन कब किया गया? सच्चर समिति का गठन मेरे प्यारे साथियों ये किया गया था 2005 में। कब किया गया? 2005 में। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में ए अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया है दोस्तों? अस्पृश्यता का उन्मूलन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये दोस्तों है कौन सा अनुच्छेद? सत्रह में। कौन सा अनुच्छेद? सत्रह दे ऑप्शन करेक्ट है। अगला है, समानता के अधिकार का हनन होने पर दलित जिस प्रावधान का सहारा लेते हैं वह कौन सा है? तो दोस्तों कौन सा संविधान है, अनुच्छेद कौन सा है ये पूछा गया है। तो अनुच्छेद पंद्रह के अंतर्गत सहारा लिया जाता है दोस्तों, बे ऑप्शन करेक्ट है। एक सौ उनसत्तर नंबर देखिए, संविधान के किस अधिकार के तहत धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यक समुदाय अपनी संस्कृति की रक्षा कर सकते हैं? कौन से अधिकार के तहत दोस्तों? ये है आपका सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार के तहत, बिल्कुल से ऑप्शन करेक्ट आंसर एक सौ उनसत्तर का। एक सौ सत्तर नंबर क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा कानून सिर पर मेला उठाने वालों को काम पर रखने और सूखे शौचालयों के निर्माण पर पाबंदी लगाता है दोस्तों? एक सौ सत्तर का राइट आंसर रहेगा employment of manual scavengers and construction of dry latrines prohibition act उन्नीस सौ तिरानवे, बे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। एक सौ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, कट ऑफ का क्या अर्थ है दोस्तों? कट ऑफ जो आती है उसका क्या अर्थ होता है दोस्तों? कट ऑफ का अर्थ है सिलेक्शन की न्यूनतम अंक सीमा, यानी इतने नंबर वालों का सिलेक्शन, बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। एक सौ बहत्तर नंबर है, निम्न में से हाशियाई समूह के अंतर्गत कौन आते हैं? हाशियाई समूह के अंतर्गत कौन आते हैं दोस्तों? मुसलमान भी आते हैं, दलित भी आते हैं, आदिवासी आते हैं, उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा एक सौ बहत्तर का। प्रश्न नंबर एक सौ तिहत्तर कह रहा है, अनुसूचित जाति एवं जनजाति अधिनियम कब बनाया गया? अत्याचार निवारण अधिनियम अधिनियम कब बनाया गया? यह बनाया गया था उन्नीस सौ उनानबे में। कब बना? उन्नीस सौ उनानबे में। ए ऑप्शन सही है। एक सौ चौहत्तर नंबर कह रहा है, हाथ से मेला उठाने वाले कर्मियों के नियोजन का प्रतिषेध और उनका पुनर्वास अधिनियम कब लागू हुआ था दोस्तों? विकल्प आपके सामने है चार, बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। प्रश्न नंबर कौन सा है ये? प्रश्न नंबर आपका एक सौ चौहत्तर दोस्तों, एक सौ चौहत्तर का राइट आंसर बताना है। ऑप्शन नंबर छः राइट आंसर रहेगा, छः दिसंबर दो हज़ार तेरह से ऑप्शन करेक्ट। प्रश्न नंबर एक सौ पिचहत्तर क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा संसाधन है? निम्न में से कौन सा संसाधन है दोस्तों? बिल्कुल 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 उपरोक्त सभी संसाधन है, जल भी है, वायु भी है, खाद्य पदार्थ भी है, सारे संसाधन है। गे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अब के खे गे के रूप में है तो गे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा एक सौ पिचहत्तर का।
आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर एक सौ छिहत्तर की तरफ। प्रश्न है आपका, संसाधनों के संबंध में सत्य कथन कौन सा है? चार विकल्प आपके सामने अवेलेबल हैं। संसाधनों के संबंध में सत्य कथन कौन सा है? तो प्यारे साथियों, उपयुक्त सभी सत्य कथन है। संसाधन उपयोगी भी होते हैं, संसाधन मूल्यवान भी होते हैं और संसाधन आवश्यकताओं को संतुष्ट भी करते हैं। घे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला 177 है, प्राकृतिक संसाधनों में सम्मिलित है। प्राकृतिक संसाधनों में क्या सम्मिलित है? तो दोस्तों उपयुक्त सभी राइट आंसर रहेगा। जल, मृदा और खनिज ये सभी प्राकृतिक संसाधनों में सम्मिलित है। घे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, निम्न में से कौन सा नवीकरणीय संसाधन है? इनमें से नवीकरणीय संसाधन कौन सा है? तो नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण है सौर ऊर्जा। बिल्कुल सौर ऊर्जा नवीकरणीय है, तो खे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ उन्यासी की ओर आते हैं। निम्न में से कौन सा अनवीकरणीय संसाधन है? यहाँ पर अनवीकरणीय संसाधन के बारे में पूछा है, तो कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस ये सभी जो है अनवीकरणीय है, यानी उपरोक्त सभी का जो घे ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर रहेगा। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस सभी अनवीकरणीय संसाधन के उदाहरण हैं। प्रश्न नंबर 180, निम्न में से संसाधन संरक्षण का तरीका कौन सा है? संसाधन संरक्षण का तरीका बताना है दोस्तों। बिल्कुल संसाधन संरक्षण का तरीका है वस्तुओं का पुनः चक्रण करना, वस्तुओं का पुनः चक्रण करना। खे ऑप्शन करेक्ट आंसर 180 का। प्रश्न नंबर 181 पर आ जाइए। प्राकृतिक संसाधनों का वितरण निम्न में से किस कारक पर निर्भर करता है? <coughs> प्राकृतिक संसाधनों का जो वितरण है निम्न में से किस कारक पर निर्भर करता है? तो दोस्तों ये उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा। यह निर्भर करता है भूभाग पर, जलवायु और ऊंचाई सभी पर। गे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, मानव निर्मित संसाधनों में सम्मिलित कौन सा है? मानव निर्मित संसाधनों में सम्मिलित कौन सा है दोस्तों? तो एक सौ बयासी में आप देख रहे हैं पुल, सड़क और मशीन सारे मानव संसाधनों में निर्मित है, मानव निर्मित है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका गे ऑप्शन। अगला है एक सौ तिरासी नंबर, पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर भूमि है? जल नहीं पूछा है दोस्तों, भूमि पूछी गई है कि कितने परसेंट भाग पर भूमि है पृथ्वी के। तो दोस्तों यह है तीस प्रतिशत भाग पर। खे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला देखिए एक सौ चौरासी नंबर, भूमि का उपयोग निम्न में से किस कार्य हेतु किया जाता है? भूमि का उपयोग निम्न में से किस कार्य के लिए किया जाता है? तो दोस्तों उपयुक्त सभी राइट आंसर रहेगा। कृषि, वानिकी और खनन इन सभी के लिए किया जाता है भूमि का उपयोग।
प्रश्न नंबर एक सौ पिचासी की ओर देखिए, चट्टान, मलबे, मृदा आदि का ढालों से नीचे की ओर वृद्ध संचलन क्या कहलाता है दोस्तों? जब ये नीचे की ओर वृद्ध संचलन करते हैं तो इसको क्या कहा जाता है? तो एक सौ पिचासी का जो राइट आंसर है वह रहेगा दोस्तों भूस्खलन कहलाता है, के ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, प्राणियों और पक्षियों के व्यापार प्रतिबंध की सूची कौन सी संस्था बनाती है? व्यापार प्रतिबंध की सूची जो है दोस्तों कौन सी संस्था बनाती है? तो ये बनाती है C I T E S, C I T E S संस्था है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, खे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन, भूमि का उपयोग निम्न में से किस भौतिक कारक द्वारा निर्धारित होता है? किस भौतिक कारक द्वारा निर्धारित होता है? तो दोस्तों ये मृदा, जलवायु और जल की उपलब्धता सभी पर जो है इसके द्वारा निर्धारित होता है, तो उपयुक्त सभी का राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, मृदा संरक्षण हेतु उपयोग में ली जाने वाली विधियों में सम्मिलित कौन सी है? मृदा संरक्षण हेतु उपयोग में ली जाने वाली जो विधियां उनमें कौन कौन सी सम्मिलित है? तो दोस्तों इसमें सम्मिलित सभी रहेगी, वेदिका फार्म भी है, रक्षक मेखलाएं भी है और चट्टान बांध भी है, यानी उपरोक्त सभी जो है गे करेक्ट आंसर रहेगा आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, वनों में हमें निम्न में से कौन सा उत्पाद प्राप्त होता है? वनों में हमें निम्न में से कौन सा उत्पाद प्राप्त होता है? तो दोस्तों यहाँ पर लकड़ी, औषधियाँ और गोंद ये सभी प्राप्त होते हैं, उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा एक सौ उनानबे का। एक सौ नब्बे नंबर पे आ जाइए, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन के संरक्षण हेतु निम्न में से क्या उपाय किया गया है? प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन के संरक्षण के लिए क्या उपाय किया गया है? 190 नंबर आपके सामने अवेलेबल है, राइट आंसर रहेगा उपरोक्त सभी, गे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कौन से ग्रह को जल ग्रह कहा जाता है? किस ग्रह को जल ग्रह कहा जाता है दोस्तों? तो दोस्तों पृथ्वी पर जल की अधिकता होने के कारण इसे जल ग्रह भी कहा जाता है, नीला ग्रह भी कहा जाता है, खे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जल की कमी वाला प्रदेश कौन सा है? जल की कमी वाला प्रदेश का नाम बताना है दोस्तों आपको। 192 का राइट आंसर उपरोक्त सभी रहेगा। पश्चिमी एशिया, अधिकांश अफ्रीका और संपूर्ण ऑस्ट्रेलिया ये जल की कमी वाले ही प्रदेश हैं, तो गे ऑप्शन अंतिम करेक्ट आंसर रहेगा उपयुक्त सभी का। अगला है एक सौ तिरानवे नंबर, निम्न में से कौन सा खनिज धात्विक खनिज है? इनमें से कौन सा खनिज धात्विक खनिज है दोस्तों? तो यहाँ पर लोहे, एस्क, बॉक्साइट और मैग्नीज ये सभी धात्विक खनिज है, उपरोक्त सभी का राइट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर एक सौ चौरानवे है, निम्न में से कौन सा खनिज अधात्विक खनिजों की श्रेणी में आता है? इनमें से कौन सा खनिज अधात्विक खनिजों की श्रेणी में आता है दोस्तों? एक सौ चौरानवे का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? चूना पत्थर, अभ्रक, जिप्सम ये सारे के सारे अधात्विक खनिज हैं, उपयुक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को अभी तक भी आपने लाइक नहीं किया तो लाइक तो बनता है दोस्तों, जल्दी से कर दीजिए। एक सौ पंचानवे नंबर क्या कह रहा है, जब खनिजों को बाहर निकालने के लिए गहन कूपों की खुदाई की जाती है तो उसे क्या कहा जाता है दोस्तों?
कम समय में अधिक प्रश्न करवा रहा हूं, इसलिए मैं चारों विकल्प ना बोल के डायरेक्ट आंसर बता रहा हूं। तो इसे जो है गहन कूपों की खुदाई जब की जाती है खनिजों को बाहर निकालने के लिए, तो इसे दोस्तों क्या कहते हैं? प्रवेदन कहते हैं दोस्तों, प्रवेदन। खे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है हीरा, सोना तथा प्लेटिनम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है दोस्तों? सबसे बड़ा उत्पादक भारत, अफ्रीका, यूरोप या ऑस्ट्रेलिया? जल्दी से। एक सौ छियानवे का राइट आंसर अफ्रीका रहेगा दोस्तों। हीरा, सोना और प्लेटिनम का सबसे बड़ा उत्पादक है अफ्रीका, खे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला आपका है पश्चिम ऑस्ट्रेलिया के कालगुर्ली तथा गुलगार्डी क्षेत्रों में किस खनिज का निक्षेप होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सा खनिज का निक्षेप होता है ये बताना है। तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों सोना का। कहां पर? सोना का। आगे देखिए कि अधिक गहराई पर गहन वेदन करके खनिजों को बाहर निकालना क्या कहलाता है दोस्तों? अधिक गहराई पर गहन वेदन करके खनिजों को बाहर निकालने की प्रक्रिया है कूप की खनन कहलाती है। अधिक गहराई वाली कूप की खनन के ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर एक सौ निन्यानवे कह रहा है एल्यूमिनियम का उपयोग किया जाता है ऑटोमोबाइल्स एवं हवाई जहाज में, बोतलबंदी उद्योग में, रसोई के बर्तन बनाने में या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पर जो ये ऑप्शन है इनके हिसाब से उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा। ये सभी एल्यूमिनियम के उपयोग बता रहे हैं, ये ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर दो सौ देखिए, ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों में शामिल कौन सा है? ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों में शामिल कौन सा है दोस्तों? तो खनिज तेल, प्राकृतिक गैस और कोयला ये सभी ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों में शामिल है। उपरोक्त सभी का राइट आंसर रहेगा प्रश्न नंबर 200 का। आगे बढ़ते हैं दोस्तों एक की तरफ, निम्न में से कौन सा ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा या उपरोक्त सभी। तो प्रश्न नंबर 201 आपके सामने अवेलेबल है। राइट आंसर रहेगा पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, ये सारे के सारे गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं। गे ऑप्शन करेक्ट आंसर है उपरोक्त सभी। प्रश्न नंबर 202 की तरफ आए हैं। एक छोटे भूखंड पर अधिक औजार तथा अधिक श्रम द्वारा कई फसलें उगाना क्या कहलाता है? एक छोटे से क्षेत्र में अधिक औजार तथा अधिक श्रम द्वारा कई फसलें उगाना क्या कहलाता है दोस्तों? यह कहलाता है गहन निर्वाह कृषि। क्या कहलाता है? गहन निर्वाह कृषि, खे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, एक परिवार द्वारा अपनी आवश्यकता की पूर्ति हेतु की जाने वाली कृषि को क्या कहा जाता है? एक परिवार अपनी आवश्यकता पूर्ति के लिए जो कृषि करता है दोस्तों उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं दोस्तों निर्वाह कृषि। क्या कहते हैं साथियों? निर्वाह कृषि, खे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से निर्वाह कृषि का लक्षण कौन सा है? चार विकल्प आपके सामने हैं। निर्वाह कृषि का लक्षण आपसे पूछा गया है।
प्रश्न नंबर जो 204 दोस्तों आप देख रहे हैं, इसका राइट आंसर रहेगा उपरोक्त सभी एक परिवार की आवश्यकता हेतु कृषि, निर्वाह कृषि का लक्षण है, परंपरा पारंपरिक रूप से कम उपज की प्राप्ति ये भी है और निम्न स्तरीय प्रौद्योगिकी का उपयोग, ये सारी की सारी निर्वाह कृषि के लक्षण है। उपरोक्त सभी का राइट आंसर रहेगा। 205 नंबर देखिए, स्थानांतरित कृषि प्रचलित है। तो दोस्तों स्थानांतरित कृषि कहाँ प्रचलित है? अमेजन बेसिन के सघन वन में भी प्रचलित है, उष्णकटिबंधीय अफ्रीका में भी है और पूर्वी उत्तरी पूर्वी भारत के कुछ भागों में भी स्थानांतरित कृषि की जाती है। उपरोक्त सभी का राइट आंसर रहेगा दोस्तों, ये ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, वाणिज्यिक कृषि में शामिल किया जाता है। वाणिज्यिक कृषि में किसे शामिल किया जाता है दोस्तों? राइट आंसर रहेगा उपरोक्त सभी। वाणिज्यिक अनाज कृषि, मिश्रित कृषि और रोपण कृषि, ये सारे के सारे जो है वाणिज्यिक कृषि में शामिल किए जाते हैं दोस्तों, ये ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 207 आपके सामने अवेलेबल है, चावल की फसल के लिए आवश्यक दशाओं में सम्मिलित कौन सी है? चावल की फसल के लिए आवश्यक दशाओं में सम्मिलित कौन सी है दोस्तों? यहाँ पर उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा। उच्च तापमान भी होना चाहिए, अधिक आर्द्रता भी होनी चाहिए और अधिक वर्षा की आवश्यकता होती है चावल की फसल के लिए, तो गे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, भारत में पैदा किए जाने वाले मिलेट अथवा मोटे अनाजों में सम्मिलित है। ज्वार, बाजरा, रागी, उपरोक्त सभी दोस्तों ये सारे के सारे जो है वह मिलेट अथवा मोटे अनाजों में शामिल है। कौन कौन? बाजरा, ज्वार और रागी, तो उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा 208 में भी। 209 नंबर है, कृषि विकास हेतु आवश्यक है। दोस्तों कृषि विकास हेतु क्या आवश्यक है? तो दोस्तों सिंचाई सुविधा में वृद्धि भी चाहिए, उच्च उपज देने वाले बीजों का प्रयोग भी करना चाहिए, आधुनिक मशीनों का उपयोग भी चाहिए, तभी जो है कृषि विकास अच्छा होगा। यहाँ पर उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा दोस्तों 209 में। प्रश्न नंबर 210 में आ जाइए, निम्न में से द्वितीय क्रिया का उदाहरण कौन सा है? इनमें से द्वितीय क्रिया का उदाहरण कौन सा है दोस्तों ये बताना है 210 के अंतर्गत। तो द्वितीय क्रिया का उदाहरण है कपड़ा बुनना, बिल्कुल गे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, चावल का प्रमुख उत्पादक देश कौन सा है दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए। चावल का प्रमुख उत्पादक देश आपसे पूछा है, चार ऑप्शन देख लीजिए आप। प्रश्न नंबर है आपका 211, 211 का राइट आंसर बताना है। चावल का प्रथम उत्पादक देश कौन सा है दोस्तों? चीन है। चे फोर चावल, चे, चे फोर चीन, ठीक है, के ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए 212, कच्चे माल के उपयोग के आधार पर उद्योगों के वर्गीकरण में शामिल है। कच्चे माल के उपयोग के आधार पर उद्योगों के वर्गीकरण में दोस्तों कृषि आधारित उद्योग भी आते हैं, खनिज आधारित उद्योग भी आते हैं और समुद्र आधारित उद्योग भी आते हैं, यानी उपरोक्त सभी यहाँ पर गे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने 213, निम्न में से कौन सा उद्योग कुटीर उद्योग है? इनमें से कौन सा उद्योग जो है दोस्तों कुटीर उद्योग है? तो यहाँ पर ये जो सारे दिखाई दे रहे हैं आपको, टोकरी बनाना, मिट्टी के बर्तन बनाना और लकड़ी के खिलौने बनाना, ये सारे के सारे कुटीर उद्योग के उदाहरण हैं। तो उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा इसमें।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जिन उद्योगों का स्वामित्व एवं संचालन सरकार द्वारा किया जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? जिन उद्योगों का स्वामित्व एवं संचालन जो है दोस्तों सरकार द्वारा किया जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है दोस्तों सार्वजनिक उद्योग। का क्या कहते हैं साथियों? सार्वजनिक उद्योग। प्रश्न नंबर 215 आपके सामने है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड किस प्रकार का लिमिटेड है दोस्तों? ये है आपके कौन सा सार्वजनिक उपक्रम है दोस्तों। कौन सा है सार्वजनिक उपक्रम? उपक्रम है हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 216 देखिए, सुधा डेयरी है। सुधा डेयरी किस प्रकार का उपक्रम है दोस्तों, ये पूछा गया है। तो सुधा डेयरी जो है एक सहकारी उपक्रम है दोस्तों। कौन सा? सहकारी, गे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 217 में आ जाइए, उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? एक उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करने वाला निम्न में से कारक कौन सा है दोस्तों? तो यहाँ पर ये जो सभी देख रहे हैं, परिवहन, कच्चा माल और श्रम, ये सभी उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करते हैं। उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर 218 है, भारत में औद्योगिक प्रदेश है दोस्तों। भारत में औद्योगिक प्रदेश हैं अहमदाबाद, बड़ोदरा प्रदेश ये भी है, गुड़गांव, दिल्ली, मेरठ प्रदेश ये भी है और विशाखापट्टनम, गुंटूर प्रदेश ये भी है। उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा 218 में दोस्तों। सारे प्रश्न एट्थ क्लास के NCERT की न्यू बुक से है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा रीट के लिए। 219 नंबर है, भारत का महत्वपूर्ण इस्पात उत्पादक केंद्र कौन सा है? भारत का महत्वपूर्ण इस्पात उत्पादक केंद्र कौन सा है दोस्तों? भारत में भिलाई भी है, दुर्गापुर भी और जमशेदपुर भी है। उपरोक्त सभी राइट आंसर 219 का। प्रश्न number 220, Tata iron and steel company TISCO की शुरुआत की गई। दोस्तों बताइए जल्दी से राइट आंसर क्या रहेगा? टिस्को की शुरुआत जो है Tata iron and steel company TISCO, इसकी शुरुआत कब की गई थी दोस्तों? इसकी शुरुआत हुई थी 1907 में। कब हुई थी साथियों? 1907 में। खे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, मानव निर्मित रेशों में से सम्मिलित है। मानव निर्मित रेशों में इनमें से कौन सा सम्मिलित है दोस्तों? मानव निर्मित में नायलॉन भी आएगा, पॉलीएस्टर भी आएगा, एक्रेलिक भी आएगा। उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा गे ऑप्शन। प्रश्न नंबर 222 देखेंगे, भारत सरकार के अधीन मानव संसाधन मंत्रालय की स्थापना किस वर्ष की गई? मानव संसाधन मंत्रालय की स्थापना भारत सरकार के अधीन दोस्तों हुई थी उन्नीस सौ पिचासी में। कब हुई दोस्तों? उन्नीस सौ पिचासी में। खे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, किसी देश के सबसे बड़े संसाधन होते हैं।
किसी देश के सबसे बड़े संसाधन कौन होते हैं दोस्तों? लोग होते हैं। उस देश के लोग उस देश के सबसे बड़े संसाधन होते हैं। के ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 224 क्या कह रहा है? विश्व की 90 प्रतिशत जनसंख्या का लगभग कितने प्रतिशत भूपृष्ठ पर निवास करती है? दोस्तों बताइए जल्दी से। 224 का राइट आंसर रहेगा 30 परसेंट, ये हमने आगे भी देख लिया था। खे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर अगला 225, विश्व की सबसे अधिक जनसंख्या किस महाद्वीप पर निवास करती है दोस्तों? किस महाद्वीप की जनसंख्या सबसे अधिक है विश्व में दोस्तों, ये बताना है दोस्तों। 225 का राइट आंसर रहेगा एशिया महाद्वीप में सबसे अधिक जनसंख्या है दोस्तों, गे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 226 है, जनसंख्या घनत्व का क्या तात्पर्य है दोस्तों? जनसंख्या घनत्व का मतलब क्या होता है मेरे प्यारे साथियों? ये होता है प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या, प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या, के ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 227 है, जनसंख्या को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं दोस्तों? तो यहाँ पर जो है जनसंख्या को प्रभावित करने वाले कारकों में उपरोक्त सभी आ जाएंगे, आर्थिक कारक भी आते हैं, भौगोलिक और सामाजिक, ये सारे कारक प्रभावित करते हैं जनसंख्या को, उपयुक्त सभी राइट आंसर रहेगा इसका। प्रश्न नंबर 228 में आ जाइए, जनसंख्या को प्रभावित करने वाले भौगोलिक कारकों में सम्मिलित है। तो भौगोलिक कारक कौन कौन से हैं दोस्तों? जलवायु भी आएगी, मृदा और जल सारे आएंगे, तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर रहेगा 228 का। प्रश्न नंबर दो सौ उनतीस कह रहा है कि जन्म दर को मापा जाता है किस प्रकार से? जन्म दर को कैसे मापते हैं दोस्तों? दो सौ उनतीस नंबर आपके सामने है। प्रति हजार व्यक्तियों पर जीवित जन्मों की संख्या जो है दोस्तों जन्म दर कहलाती है। खे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा इस प्रश्न का, खे। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सारे। अगला प्रश्न 230 नंबर, वर्ष उन्नीस सौ उनसाठ के प्रारंभ में विश्व की जनसंख्या कितनी थी? जब वर्ष दो उन्नीस सौ उनसाठ का प्रारंभ हुआ उस समय विश्व की जनसंख्या पूछी गई है दोस्तों, तो ये थी तीन अरब। कितनी थी दोस्तों? तीन अरब थी मेरे प्यारे साथियों, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत की जनसंख्या का औसत घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर कितना है दोस्तों? भारत की जनसंख्या का औसत घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर कितना है? तो यह है तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, तीन सौ बयासी व्यक्ति। गे ऑप्शन करेक्ट आंसर है दोस्तों। प्रश्न नंबर 232 क्या कह रहा है, मराठों ने कोटा व बूंदी पर आक्रमण कब किया था? मराठों ने कोटा व बूंदी पर आक्रमण कब किया था दोस्तों? 1726 ईस्वी में किया था दोस्तों, 1726 में। से ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, राजस्थान के राजपूत राजाओं ने मराठों की बढ़ती शक्ति को रोकने के लिए हुरडा सम्मेलन भीलवाड़ा में कब सम्मेलन बुलाया था, जो हुरडा सम्मेलन के नाम से जाना गया दोस्तों? राजपूत राजाओं ने मराठों की शक्ति को रोकने के लिए एक सम्मेलन बुलाया जिसका नाम हुरडा सम्मेलन था, भीलवाड़ा में बुलाया गया था। कब बुलाया गया था दोस्तों? ये बुलाया गया था 17 जुलाई 1734 ईस्वी में साथियों। कब बुलाया था? 17 जुलाई सत्रह चौंतीस में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, राजपूत राजाओं में एकता का अभाव था क्योंकि क्या कारण था दोस्तों कि राजपूत राजाओं में जो है एकता का अभाव था दोस्तों, ये कारण था उनके निर्णयों में अस्पष्टता का होना, उनके निर्णयों में अस्पष्टता आना। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। 235 नंबर क्या और आते हैं, जोधपुर में उत्तराधिकार संघर्ष हुआ किस किस के मध्य? जोधपुर में जो है दोस्तों गद्दी पर बैठने के लिए उत्तराधिकार संघर्ष हुआ था दोस्तों मेरे प्यारे साथियों, ये हुआ था राम सिंह और बख्त सिंह के मध्य। राम सिंह और बख्त सिंह के मध्य उत्तराधिकार संघर्ष हुआ कहां पर? जोधपुर में। बे ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर 236 की ओर आ जाइए। जिस राजपूत राज्य के विरोध के कारण सिरोही से अंग्रेजों की तत्काल संधि नहीं हो सकी वह कौन सा था? सिरोही से अंग्रेजों की जो तत्काल संधि नहीं हो सकी थी वह कौन सा राजपूत राज्य था दोस्तों? वह था अपना मारवाड़ राज्य। कौन सा दोस्तों? मारवाड़। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 237 क्या कह रहा है, सिरोही राज्य ने अंग्रेजों के साथ सहायक संधि पर कब हस्ताक्षर किए थे? जो सिरोही राज्य है उसने अंग्रेजों के साथ जो सहायक संधि की थी उसने कब हस्ताक्षर किए थे दोस्तों? 1823 में हस्ताक्षर कर दिए थे सिरोही ने। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 238 क्या कह रहा है, भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ पर हुई थी? भारत में जो दोस्तों शुरुआत हुई थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति वह मेरठ से हुई थी दोस्तों। राजस्थान में नसीराबाद छावनी से, लेकिन भारत में मेरठ से। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर दो सौ उनचालीस कह रहा है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तात्कालिक कारण क्या था दोस्तों? राजस्थान में जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तात्कालिक कारण क्या था? कारतूसों में गाय व सुअर की चर्बी का प्रयोग करना ही तात्कालिक कारण था दोस्तों। तो यहाँ पर से ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दो सौ उनचालीस का। 240 नंबर कह रहा है कि राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेर रेजिमेंट थी दोस्तों। समय मेर रेजिमेंट कौन सी थी दोस्तों? तो ये थी मेरे प्यारे साथियों ब्यावर छावनी में। कहाँ पर थी? ब्यावर छावनी में। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। आठवीं क्लास के क्वेश्चन चल रहे हैं, 241 नंबर पे आ चुके हैं। नीमच छावनी में सैनिकों ने किसके नेतृत्व में विद्रोह कर शस्त्रागार में आग लगा दी थी दोस्तों? नीमच छावनी में किसका नेतृत्व था वहां पर दोस्तों? वहां पर था किसका? मोहम्मद अली बेग का। किसका था दोस्तों? मोहम्मद अली बेग का। 242 नंबर कह रहा है कि किसके नेतृत्व में सेना ने जनवरी अठारह सौ अट्ठावन में आउवा पर आक्रमण कर किले पर अधिकार कर लिया था दोस्तों? उस समय नेतृत्व कौन कर रहा था मेरे प्यारे साथियों? उस समय ब्रिगेडियर होम्स जो है उस सेना का नेतृत्व कर रहे थे। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, लाला जयदयाल व मेराब अली खान ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में क्रांतिकारियों का नेतृत्व कहां पर किया था? कौन कौन पूछ रहा है दोस्तों? लाला जयदयाल और मेराब अली खान अठारह सौ सत्तावन में क्रांतिकारियों का नेतृत्व कहां पर किया था? तो दोस्तों ये किया था कहां पर? कोटा में। कहां पर किया गया था? कोटा में। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर।
प्रश्न नंबर दो सौ चौवालीस, अखिल भारतीय देशी राज्य सेवा परिषद के प्रस्ताव के अनुसार भारत में स्वतंत्रता के समय राजस्थान में निम्न में से कौन सी स्वतंत्र रियासत का अस्तित्व नहीं रख सकती थी? कौन सी स्वतंत्र रियासत नहीं थी उस समय दोस्तों? तो ये कौन सी नहीं थी दोस्तों? भरतपुर नहीं थी। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर 245, राजस्थान में रियासतों के एकीकरण का प्रथम प्रयास किस रियासत के शासक ने किया था दोस्तों? रियासतों के एकीकरण का जो प्रथम प्रयास था किस रियासत के शासक ने किया था दोस्तों? ये किया था कोटा के शासक ने। बिल्कुल खे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 246 कह रहा है, आधुनिक राजस्थान के निर्माण का कार्य कब पूरा हुआ दोस्तों? जो आधुनिक राजस्थान है उसके निर्माण का कार्य जो है 1 नवंबर 1956 को जो है पूरा हुआ था, 1 नवंबर 1956। A option correct answer. प्रश्न नंबर अगला दो सौ सैंतालीस, मत्स्य संघ की राजधानी कौन सी बनी थी दोस्तों? रीट में ये क्वेश्चन आ भी चुका है। मत्स्य संघ की राजधानी कौन सी बनी थी दोस्तों? ये थी अलवर। मत्स्य संघ की राजधानी दोस्तों राजस्थान के एकीकरण में पढ़ते हो, अलवर बनी थी, से ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 248 है, पूर्व राजस्थान के राज प्रमुख कौन थे दोस्तों? पूर्व राजस्थान के राज प्रमुख कौन थे दोस्तों? मेहराव भीम सिंह थे दोस्तों। पूर्व राजस्थान के राज प्रमुख मेहराव भीम सिंह, दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन दोस्तों गुणपचास, पूर्व राजस्थान में जिस रियासत का विलय कर संयुक्त राजस्थान का निर्माण किया गया था वह कौन सी जो है रियासत थी दोस्तों जिसका विलय करने के बाद संयुक्त राजस्थान का निर्माण हो गया था? वह थी उदयपुर। कौन सी दोस्तों? उदयपुर। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, राजस्थान का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? राजस्थान दिवस या राजस्थान का स्थापना दिवस जो है प्यारे प्यारे साथियों आप सभी को पता है 30 मार्च को राजस्थान दिवस के रूप में मनाया जाता है स्थापना दिवस। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर दो सौ इक्यावन पर आ जाइए, राजस्थान के जिस जिले में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है वह कौन सा है? राजस्थान के उस जिले का नाम बताना है जिसका जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है दोस्तों, वह कौन सा है? सभी को पता है जयपुर है। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है दोस्तों? राजस्थान में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? डूंगरपुर है साथियों, सर्वाधिक लिंगानुपात नोट कर लेना, से ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर दो सौ तिरपन कह रहा है, राजस्थान में सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? राजस्थान में सबसे कम साक्षरता वाला जिला जालोर है दोस्तों, सबसे कम साक्षरता जालोर की है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, राजस्थान में महिला साक्षरता दर कितनी है दोस्तों? सारे इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लीजिए सभी पर, कोई सा भी प्रश्न रीट में आ सकता है। राजस्थान में महिला साक्षरता दोस्तों बावन पॉइंट बारह परसेंट है दोस्तों, बावन पॉइंट बारह महिला साक्षरता ध्यान रखना है। अगला है, राजस्थान में सबसे कम जनसंख्या निवास करती है, किस जिले में सबसे कम जनसंख्या है दोस्तों?
सबसे कम जनसंख्या पूछी हुई है दोस्तों किस जिले में है? डूंगरपुर में। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला दोस्तों, राजस्थान में सांसी जनजाति किस जिले में पाई जाती है? दोस्तों राजस्थान में जो सांसी जनजाति है वह किस जिले में पाई जाती है? तो वह पाई जाती है भरतपुर जिले में सांसी जनजाति रहती है। से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर दो सौ अट्ठावन की ओर बढ़ते हैं, जहां पर प्राथमिक क्रियाकलाप से कच्चा पदार्थ प्राप्त कर उसमें परिवर्तन एवं परिभाजन कर उसके मूल्य में वृद्धि की जाती है, उसे क्या कहा जाता है दोस्तों? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसे कहा जाता है द्वितीयक व्यवसाय। क्या कहते हैं? द्वितीयक व्यवसाय। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर दो सौ अट्ठावन कह रहा है द्वितीयक व्यवसाय का उदाहरण कौन सा है? द्वितीयक व्यवसाय का उदाहरण इनमें से कौन सा है दोस्तों? तो कपास से कपड़ा बनाना, गन्ने से शक्कर बनाना और सोने से आभूषण बनाना, ये तीनों ही जो है द्वितीयक व्यवसाय के उदाहरण है। उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा दो सौ अट्ठावन का। प्रश्न नंबर दो सौ उनसाठ कह रहा है जिस जिले में सरसों की अधिक पैदावार के कारण तेल घानी व लघु उद्योग पाए जाते हैं वह कौन सा जिला है दोस्तों? सरसों की अधिक पैदावार होने के कारण तेल घानी और लघु उद्योग पाए जाते हैं मेरे प्यारे साथियों, वह कौन सा जिला है? तो वह है कौन सा? भरतपुर जिला दोस्तों। कौन सा? Bharatpur. A option correct answer. प्रश्न नंबर 260 कह रहा है कि राजस्थान में कृषि आधारित उद्योगों के विकास हेतु फूड पार्क कहाँ विकसित किए गए हैं? राजस्थान में कृषि आधारित उद्योगों के विकास हेतु फूड पार्क जो है मेरे प्यारे साथियों वे अलवर में भी है, जोधपुर में भी और कोटा में भी है, यानी उपरोक्त सभी राइट आंसर रहेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन दो सौ इकसठ की ओर बढ़ते हैं। खनिजों का अजायब घर किसे कहा जाता है दोस्तों? प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। खनिजों का अजायब घर किसे कहा जाता है दोस्तों? अपना राजस्थान जो है वह खनिजों का अजायब घर कहलाता है। से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, जयपुर में जो बाजार सोने चांदी के आभूषणों एवं रत्नों के लिए एक विश्व विख्यात केंद्र है वह जो जयपुर का कौन सा बाजार है दोस्तों? उस बाजार का नाम पूछा गया आपसे, तो वह कौन सा बाजार है दोस्तों? जौहरी बाजार जयपुर। जौहरी बाजार जयपुर, जहां पर सोने चांदी के आभूषणों और रत्नों के लिए काम किया जाता है। से ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, राजस्थान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? राजस्थान का मैनचेस्टर कौन सा जिला कहलाता है दोस्तों? वस्त्र नगरी। जी हाँ दोस्तों, भीलवाड़ा को राजस्थान का मैनचेस्टर। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दो सौ तिरसठ में। अगला है दो सौ चौसठ, तरल व गैसीय वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है, किसके द्वारा भेजा जाता है दोस्तों? तरल व गैसीय वस्तुओं को तो दोस्तों रेल द्वारा, सॉरी यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा तरल और गैसीय वस्तुओं को पाइप परिवहन द्वारा भेजा जाता है। किसके द्वारा? पाइप परिवहन। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य में किस प्रकार के परिवहन के विकास की संभावनाएं अत्यंत कम है? कौन से प्रकार के परिवहन के विकास की जो है संभावना बहुत कम है राजस्थान में? तो वह है जल परिवहन। कौन सा दोस्तों? जल परिवहन। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर।
अगला है, स्थल पर लंबी दूरी तक अधिक मात्रा में तथा भारी वस्तुओं के परिवहन के लिए सबसे अच्छा व सस्ता परिवहन साधन कौन सा है? जब स्थल पर लंबी दूरी तय करना है और अधिक मात्रा में और भारी वस्तुओं का परिवहन करना है तो दोस्तों आपको सारा लेना पड़ेगा रेल परिवहन का। किसका? रेल परिवहन का। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है दो सौ सड़सठ, राजस्थान का अधिकांश रेल परिवहन भारत के किस रेलवे मंडल में शामिल है दोस्तों? राजस्थान का जो अधिकांश रेल परिवहन है वह भारत के किस रेलवे मंडल में शामिल है? तो वह है दोस्तों जयपुर रेलवे मंडल में शामिल। कौन से में? जयपुर वाले में। तो से ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला दो सौ अड़सठ, सबसे महँगा और तीव्र परिवहन का साधन कौन सा है? ये सेवंथ क्लास में भी था। तो ये दोस्तों कौन सा है? वायु परिवहन सबसे महँगा है और तीव्र है जल्दी से, तो बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है महाराणा प्रताप हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है दोस्तों? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महाराणा प्रताप हवाई अड्डा कहाँ पर है? जयपुर के सांगानेर में, जोधपुर के रातानाडा में, अजमेर के किशनगढ़ में या उदयपुर के डबोक में? तो महाराणा प्रताप हवाई अड्डा दोस्तों कहाँ पर है? उदयपुर के डबोक में स्थित है। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर दो सौ सत्तर, नक्की झील किस जिले में स्थित है दोस्तों? नक्की झील राजस्थान के किस जिले में स्थित है? नक्की झील दोस्तों यह है आपके सिरोही में स्थित है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर दो सौ इकहत्तर कह रहा है कि राजस्थान में चित्तौड़ का विजय स्तंभ है। राजस्थान में चित्तौड़ का विजय स्तंभ क्या है दोस्तों? ऐतिहासिक पर्यटक स्थल है मेरे प्यारे साथियों, आपने भी देखा होगा। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर दो सौ बहत्तर की ओर आते हैं। स्वच्छ भारत अभियान का संबंध किस क्षेत्र से है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए। स्वच्छ भारत अभियान का संबंध किस क्षेत्र से है दोस्तों? तो यह है विकास से है दोस्तों, से ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है आपका दो सौ तिहत्तर नंबर, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन का प्रमुख उद्देश्य क्या है दोस्तों? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन का प्रमुख उद्देश्य है गेहूँ और दालों की उन्नत किस्मों का उत्पादन करना। गेहूँ और दालों की उन्नत किस्मों का उत्पादन करना, बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर दो सौ चौहत्तर, ग्रामीण गौरव पथ का मुख्य उद्देश्य क्या है दोस्तों? ये सारी योजना है, ध्यान रखें। ग्रामीण गौरव पथ का मुख्य उद्देश्य क्या है दोस्तों? ग्रामीण गौरव पथ का मुख्य उद्देश्य है ग्रामीण सड़कों को मेगा हाईवे से जोड़ना। ग्रामीण सड़कों को मेगा हाईवे से जोड़ना, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर दो सौ पिचहत्तर कह रहा है राजस्थान सरकार की शिक्षा क्षेत्र में संबंधित योजना कौन सी है? राजस्थान सरकार की शिक्षा क्षेत्र से संबंधित योजना का नाम है दोस्तों कौन सा? गार्गी पुरस्कार योजना। कौन सी है दोस्तों? गार्गी पुरस्कार पिचहत्तर परसेंट से ज़्यादा बोर्ड क्लासों में टेंथ ट्वेल्थ में जो बालिकाएँ लेके आती है उन्हें गार्गी पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है दोस्तों। ये राजस्थान सरकार की शिक्षा से संबंधित योजना है। अगला क्वेश्चन है राजस्थान का राजस्थान जन आधार योजना 2019 का संबंध किससे है?
जन आधार योजना 2019 दोस्तों लेटेस्ट योजना है। इसका संबंध किससे है? जन आधार कार्ड से है दोस्तों। किससे है? जन आधार कार्ड से। से ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 277 कह रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है? स्पृश्यता का अंत यानी अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है दोस्तों। यहाँ पर 277 का राइट आंसर अनुच्छेद दो सौ अनुच्छेद 17 रहेगा। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, राज्य सरकार ने राजस्थान महिला आयोग का गठन किया, कब किया? राज्य सरकार ने राजस्थान राज्य महिला आयोग का गठन कब किया था दोस्तों? यह किया गया है 15 मई 1999 में। साथियों, कब राज्य महिला आयोग का गठन? 15 मई 1999। अगला क्वेश्चन है दो सौ उन्यासी, राजस्थान में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना कब से लागू हुई है दोस्तों? राजस्थान में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना कब से शुरू हुई है दोस्तों? तो दो सौ उन्यासी नंबर जो प्रश्न है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना राजस्थान में कब लागू हुई थी दोस्तों? इसका कमेंट बॉक्स में आपको जवाब देना है, कितने लोग सही बताते हैं। अगला 280 नंबर, महिला सशक्तिकरण से संबंधित कौन सी योजना है दोस्तों? महिला सशक्तिकरण से संबंधित उपरोक्त सभी राइट रहेगी। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, दहेज निषेध अधिनियम और हिंदू उत्तराधिकार एवं संरक्षण नियम, ये सारी की सारी जो है महिला सशक्तिकरण की योजना है। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर दो सौ इक्यासी है, भारत सरकार में सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया? भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया था दोस्तों? ये क्या था? सन 2005 में सूचना का अधिकार, बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, राजस्थान में राजस्थान निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का जो नियम है कब लागू हुआ था दोस्तों? ये आरटी वाला ही सवाल है मेरे प्यारे साथियों। ये राजस्थान में आरटी कब लागू हुआ ये पूछा गया है। राजस्थान के अंतर्गत कब लागू हुआ था दोस्तों? 1 अप्रैल 2011 को। राजस्थान में आरटी कब हुआ? 1 अप्रैल 2011 को, बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन दो सौ तिरासी, भरतपुर के जाट वंश के महाराजा सूरजमल ने जिस दुर्ग का निर्माण करवाया वह कौन सा है दोस्तों? महाराजा सूरजमल ने जो है वह मेरे प्यारे साथियों भरतपुर में कहाँ पर लोहागढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था, लोहागढ़ दुर्ग, ए ऑप्शन करेक्ट। अगला है, 10वीं शताब्दी में पर, परमार राजाओं धारावर्ष और मुंज ने किस दुर्ग का निर्माण करवाया था दोस्तों? दो सौ चौरासी नंबर में धारावर्ष और परमार राजाओं ने और मुंज ने जो है जालोर दुर्ग का निर्माण करवाया, बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, आभानेरी मंदिर स्थित है। आभानेरी मंदिर दोस्तों दौसा में स्थित है। कहाँ पर है? दौसा में, से ऑप्शन करेक्ट आंसर।
अगला है गोपाल सिंह की छतरी कहाँ पर है दोस्तों? गोपाल सिंह की छतरी कहाँ पर स्थित है? तो ये है मेरे प्यारे साथियों, कहाँ पर गोपाल सिंह की छतरी है? करौली में। कहाँ पर है? करौली में। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, बीकानेर के चित्रों में निम्न में से किस रंग का विशेष प्रयोग किया गया है? बीकानेर के चित्रों में जो है निम्न में से किस रंग का प्रयोग किया गया है? तो ये किया गया है पीले रंग का प्रयोग बीकानेर के चित्रों में। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की किस चित्र शैली में चित्रों की पृष्ठभूमि में कदम्ब वृक्ष अधिक मिलते हैं दोस्तों? किस चित्र शैली के चित्रों में कदम्ब वृक्ष अधिक मिलते हैं? तो ये मिलते हैं दोस्तों उदयपुर शैली में। किस शैली में? उदयपुर शैली में। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दो सौ अट्ठासी का। तो दोस्तों ये थे NCERT जो नई वाली बुक है क्लास एट्थ की जो है ये हमने कंप्लीट कर ली है। कुल दो सौ अट्ठासी क्वेश्चन देखे हैं। आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्वेश्चन किस प्रकार के लगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा ये भी बताइएगा, और कौन-कौन सी बुकों के और कौन-कौन से सब्जेक्ट का आपको इसी प्रकार के NCERT के क्वेश्चन चाहिए, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.